Constable की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चंस देख लीजिए। ये क्वेश्चंस आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेंगे। तो पहला क्वेश्चन हमारा रहेगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें आप लोग। एम बाल मुरली कृष्ण का संबंध संगीत की किस शैली से है? तो यहाँ पर बात हो रही है एम बाल मुरली कृष्ण की, तो इनका संबंध जो है ना कर्नाटक संगीत शैली से है, तो कर्नाटक संगीत आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियम के संबंध में गलत कथन की पहचान करना है। तो इसमें देखिए गलत कथन हो जाएगा, यह तारों और पृथ्वी के कारण ज्वार भाटा उत्पन्न करने वाला बल है। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। सेशन को एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग। क्वेश्चंस क्या है, निम्नलिखित में से कौन सी घटना तेरह सौ अट्ठानवे में हुई थी? तो देखिए तेरह सौ अट्ठानवे में जो घटना हुई थी, तैमूर का भारत पर आक्रमण। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन क्या है कि हेनरिक हर्ट्ज ने कब फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव की खोज की और यह पाया कि इलेक्ट्रोडों पर चमकदार परावैगनी प्रकाश उनके बीच वोल्टेज में परिवर्तन का कारण बनता है, उन्नीस सौ सत्तासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, उगादी डैश नववर्ष है जो मार्च के महीने में मनाया जाता है। उगादी तेलुगु नववर्ष है जो मार्च के महीने में मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, वर्ष डैश में इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस आईसीसी के गठन के साथ ही क्रिकेट एक अंतर्राष्ट्रीय खेल बन गया। तो देखिए वर्ष उन्नीस सौ नौ में इंपीरियल क्रिकेट कॉन्फ्रेंस आईसीसी गठन के साथ ही क्रिकेट एक अंतर्राष्ट्रीय खेल बन गया। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सेशन अगर आप लोगों को अच्छा लगे तो प्लीज़ सेशन को शेयर कर दीजिएगा, लाइक कर दीजिएगा ज़्यादा से ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि नवरोज नवरोज भारत में निम्नलिखित में से किस समुदाय द्वारा मनाया जाता है? नवरोज नवरोज भारत में पारसी समुदाय के द्वारा मनाया जाता है, तो पारसी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कौन सी रिपोर्ट मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है? सरकारिया आयोग की जो रिपोर्ट है ना, ये मौलिक अधिकारों से संबंधित नहीं है। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अक्टूबर 2022 में जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल कौन थे? अक्टूबर 2022 में जम्मू और कश्मीर के उपराज्यपाल थे मनोज सिन्हा। तो मनोज सिन्हा आपका सही आंसर हो जाएगा। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन हमारा है, डैश को प्रचुर मात्रा में घुलित ऑक्सीजन, सूर्य के प्रकाश, पोषक तत्वों, सामान्यतः उच्च तरंग ऊर्जाओं और जल की गति और अंतर्ज्वारीय उपक्षेत्र में बारी बारी से जलमग्नता और अनावृतता के आधार पर वर्णित किया जाता है। वेलांचल, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से किसने द डार्क रूम लिखी थी, जिसमें एक भारतीय महिला को पुरुष वर्चस्व का सख्त विरोध करते हुए दर्शाया गया है? आर के नारायण। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से किस स्थान पर सर्दियों में अत्यधिक ठंड और गर्मियों में सुहावने मौसम का अनुभव होता है? लेह में सर्दियों में अत्यधिक ठंड और गर्मियों में सुहावने मौसम का अनुभव होता है, तो लेह आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, डैश को भूपृष्ठीय जल नहीं माना जाता है। जल वृत्तों को भूपृष्ठीय जल नहीं माना जाता है, तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन सा नीतिगत उपाय उदारीकरण की दिशा में एक कदम नहीं है? टैरिफ में वृद्धि। बात करेंगे अगले क्वेश्चंस की। नेक्स्ट क्वेश्चंस देखेगा, उस्ताद असद अली खान ध्रुपद के निम्नलिखित में से किस शैली के वादक के रूप में प्रसिद्ध हैं? उस्ताद असद अली खान जो है ना, ये ध्रुपद के खंडारवानी शैली के वादक के रूप में प्रसिद्ध हैं, तो खंडारवानी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, कनक राजू को निम्नलिखित में से किस लोक नृत्य के लिए 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया है? कनक राजू को गुसाड़ी लोक नृत्य के लिए 2021 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया, तो गुसाड़ी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अलूना काविनी निम्नलिखित में से किस नृत्य से संबंधित है? अलूना काविनी जो है ना, ये मणिपुरी नृत्य से संबंधित है, तो मणिपुरी आपका सही आंसर हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार 2021 में भारत की औसत साक्षरता दर कितनी थी? राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ के आंकड़ों के अनुसार 2021 में भारत की औसत साक्षरता दर जो थी वो थी सतहत्तर दशमलव सत्तर प्रतिशत। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, शर्करा में मौजूद खाद्य घटक क्या होता है? तो शर्करा में मौजूद खाद्य, खाद्य घटक होता है कार्बोहाइड्रेट। तो कार्बोहाइड्रेट आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, गुरुत्वाकर्षण के बारे में सही कथन का चयन कीजिए। गुरुत्वाकर्षण जी की इकाई त्वरण की इकाई के समान है। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, जब नदियां किसी झील या गर्त में सभी दिशाओं से अपने जल का निर्वहन करती हैं, जैसा कि मणिपुर में लोकटक झील के मामले में होता है, ऐसी स्थिति में बनने वाले अपवाह तंत्र को क्या कहा जाता है? ऐसे बनने वाले अपवाह तंत्र को कहा जाता है अभिकेंद्री। दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, भरतनाट्यम पारंपरिक रूप से किस प्रकार के संगीत के लिए किया जाता है? भरतनाट्यम पारंपरिक रूप से कर्नाटक संगीत के लिए किया जाता है। तो कर्नाटक संगीत आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार निम्नलिखित में से किस देश के अधिकार पत्र बिल ऑफ राइट्स से प्रेरित हैं? भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार जो है ना, ये यूएसए देश के अधिकार पत्र से प्रेरित हैं। तो यूएसए आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, क्वेश्चंस क्या है कि विंग्स ऑफ फायर डैश की आत्मकथा है। देखिए विंग्स ऑफ फायर जो है ना, ये एपीजे अब्दुल कलाम की आत्मकथा है। तो एपीजे अब्दुल कलाम आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, बिना अनुमति के संसद के कितने दिनों की अनुपस्थिति के बाद कोई सांसद अयोग्य हो जाएगा? बिना अनुमति के संसद से 60 दिनों की अनुपस्थिति के बाद कोई सांसद अयोग्य हो जाएगा। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, बास्केटबॉल खेल में किसी भी समय एक टीम के कितने खिलाड़ी कोर्ट पर खेलते हैं? बास्केटबॉल खेल में किसी भी समय एक टीम के कुल 5 खिलाड़ी कोर्ट पर खेलते हैं। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? भारतीय संविधान के अनुच्छेद 36 से 51 का संबंध जो है ना राज्य के नीति निर्देशक तत्व से है, तो तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा 29, निम्नलिखित में से कौन सा कर राजस्व का स्रोत है? निम्नलिखित में से कौन सा कर राजस्व का स्रोत है? सीमा शुल्क, तो सीमा शुल्क आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि 2021 में भारत से निर्यात होने वाली प्रमुख वस्तु निम्नलिखित में से कौन सी थी? 2021 में भारत से निर्यात होने वाली प्रमुख वस्तु थी पेट्रोलियम उत्पाद। अगला क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, निम्नलिखित आंकड़ों में दी गई उपादान लागत पर जीडीपी की गणना करें। बाजार मूल्य पर जीडीपी 600 करोड़ रुपए, अचल पूंजी की खपत फिक्स्ड कैपिटल 100 करोड़ रुपए, अप्रत्यक्ष कर 200 करोड़, सब्सिडी 50 करोड़, टोटल हो जाता है, सॉरी आंसर हो जाएगा 450 करोड़ रुपए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, दिल्ली का वह सुल्तान कौन था जिसकी घोड़े से गिरने पर लगी चोटों के कारण मृत्यु हो गई थी? दिल्ली का वह सुल्तान था कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसकी घोड़े से गिरने पर मृत्यु हो गई थी। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन केंद्र में लोक कार्मिकों की भर्ती और सेवा शर्तों से संबंधित विवादों को निपटाने के लिए उत्तरदायी है? केंद्रीय प्रशासनिक न्यायाधिकरण। तीसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, 2 सितंबर 1946 को बनी अंतरिम सरकार में लियाकत अली खान को किसका प्रभार दिया गया था? 2 सितंबर 1946 को बनी अंतरिम सरकार में लियाकत अली खान को वित्त मंत्रालय का प्रभार दिया गया था, तो वित्त मंत्रालय आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, अलीवर्दी खान के बाद बंगाल का नवाब कौन बना? अलीवर्दी खान के बाद बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला बने थे, तो सिराजुद्दौला आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे, ब्रिटेन और फ्रांस के बीच वर्ष 1763 में हस्ताक्षरित डैश की संधि द्वारा वाटिवास के युद्ध के बाद भारत में फ्रांसीसी स्वामित्व को बहाल कर दिया गया था, पेरीरा। सो गाइस अगला क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। रासायनिक रूप से जंग जल योजित फेरिक ऑक्साइड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, डैश पंचवर्षीय योजना लैंगिक मुद्दों, महिला सशक्तिकरण और राज्यों के बीच बढ़ती असमानताओं और अंतरक्षेत्रीय असमानताओं पर ध्यान केंद्रित करने वाली पहली योजना थी पांचवी पंचवर्षीय योजना में। अब देखिए, अगर आप किसी भी एसएससी का किसी भी अगर आप एग्जाम देते हैं तो ये मिलान वाले भी क्वेश्चंस पूछे जाने लगे हैं, तो इस, इसकी प्रैक्टिस कर लीजिए। चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए सुमेल कैसे करना है, मिलान कैसे करना है वो जान लीजिए। तूतीकोरिन बंदर बंदरगाह ये कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में स्थित है? तो ये तमिलनाडु राज्य में स्थित है। क्लियर है। हल्दिया बंदरगाह पश्चिम बंगाल में स्थित है और मंगलोर बंदरगाह ये कर्नाटक में स्थित है। तो इस प्रकार से जो है आप लोग सुमेल कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन मेरा है, इल्तुतमिश का मकबरा किस वर्ष बनाया गया था? देखिए इल्तुतमिश का जो मकबरा है ना, ये वर्ष 1235 ईस्वी में बनाया गया था। अगला क्वेश्चन देखेगा, हरित क्रांति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? इसे वर्षा पोषित क्षेत्रों में लागू किया गया था, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। अगला क्वेश्चन है गाइस कि एलिल ब्रोमाइड का मुख्य आईयूपीएसी नाम क्या था, क्या है? तो एलिल ब्रोमाइड का मुख्य आईयूपीएसी जो नाम है वो है ब्रोमोप्रोपीन, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में निम्नलिखित में से किस राज्य की साक्षरता दर सबसे कम है? 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में बिहार की साक्षरता दर सबसे कम है, तो चौथा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, हर्षचरित संस्कृत में डैश द्वारा लिखा गया था। देखिए हर्षचरित संस्कृत में बाणभट्ट के द्वारा लिखा गया, तो बाणभट्ट आपका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखेगा, अंतर उष्णकटिबंधीय अभिसरण क्षेत्र आईटीसीजेड के संबंध में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो इसमें देखिए जो चौथा ऑप्शन ऑप्शन है आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ए, बी और डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, वह कौन सा एकमात्र पारिस्थितिकी तंत्र है जो सौर ऊर्जा पर नहीं पनपता है? गहरे समुद्र में पाया जाने वाला जलतापीय पारिस्थितिक तंत्र, तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, टेस्ट मैच क्रिकेट में एक टीम एक दिन में न्यूनतम कितने ओवर खेल सकती है? टेस्ट मैच क्रिकेट में एक टीम एक दिन में न्यूनतम 90 ओवर खेल सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा, निम्नलिखित में से कौन अपरद को सरल अकार्बनिक पदार्थों में निम्नीकृत कर सकता है? कवकीय एंजाइम, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेगा सभी बच्चे। मध्य प्रदेश सरकार ने चेन्नई के एक प्रसिद्ध डैश दंपति धनंजय दंपति को दो हज़ार उन्नीस उन्नीस बीस के लिए प्रतिष्ठित राष्ट्रीय कालिदास सम्मान से सम्मानित किया है भरतनाट्यम के लिए। तो दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन रहेगा आज का, विश्व एथलेटिक चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? अंजू बॉबी जॉर्ज, पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।